नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका the news launcher के इस यूट्यूब मंच पर। दोस्तों, arvind kejriwal दिल्ली के मुख्यमंत्री अब अंतरिम जमानत पर बाहर है। एक जून तक यानी जब तक चुनाव संपन्न नहीं होगा तब तक वो बाहर रहेंगे। और पूरे देश में आम आदमी पार्टी 22 सीटों पर चुनाव लड़ रही है। चार सीटों पर, यानी असम की चार सीटों और गुजरात की चार सीटों पर चुनाव हो चुके हैं, लेकिन 18 सीटें, वो 18 सीटें ऐसी 18 सीटें हैं जहां आम आदमी पार्टी अभी चुनाव लड़ रही है और वहां arvind kejriwal के रिहा होने का क्या असर पड़ेगा, इस, इसका आकलन करके भारतीय जनता पार्टी में अभी से घबराहट का माहौल है। लेकिन 18 सीटों में छोड़ दीजिए पंजाब की 13 सीटें, पंजाब में भारतीय जनता पार्टी की किस्मत का ताला तभी खुलता है जब उसके साथ अकाली दल का गठबंधन होता है, लेकिन अकाली दल का गठबंधन नहीं होने से भारतीय जनता पार्टी के लिए वहां अकाल और सूखे जैसी स्थिति पंजाब में है। लिहाजा हम पंजाब की चर्चा नहीं करेंगे, चर्चा दिल्ली की ही होगी। हरियाणा में भी कांग्रेस के साथ गठबंधन में, यानी इंडिया अलायंस के तहत एक सीट arvind kejriwal की आम आदमी पार्टी लड़ रही है। और स्वाभाविक है कि हरियाणा का जो माहौल है, जिस प्रकार से हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ माहौल नजर आ रहा है, क्या आम आदमी, क्या पार्षद, क्या किसान, क्या नौजवान, क्या महिलाएं और क्या विधायक, क्या छोटे दल, सब के सब भारतीय जनता पार्टी से दामन छुड़ा रहे हैं। लेकिन जब भारतीय जनता पार्टी से पूरा हरियाणा दामन छुड़ाने की स्थिति में है, तो उस परिस्थिति में यह सवाल भी उठता है कि क्या दिल्ली एनसीआर के जो दो शहर हरियाणा में आते हैं, गुड़गांव और फरीदाबाद, वो भी दामन छुड़ाने की स्थिति में है और वो दोनों दिल्ली से लगा हुआ है। तो arvind kejriwal की गिरफ्तारी क्या रंग और उनकी रिहाई क्या रंग दिखाएगी और गिरफ्तारी ने किस प्रकार का सहानुभूति का माहौल बनाया, इसे समझने के लिए दिल्ली और एनसीआर के डेमोग्राफिक कंपोजिशन को, यानी जनसंख्या के समीकरण को समझना जरूरी हो जाता है। कांग्रेस पार्टी के साथ गठबंधन है, वोटों के प्रतिशत की भी हम बात करेंगे, पिछले चार चुनाव, दो लोकसभा और दो विधानसभा चुनाव की भी बात करेंगे और कैसे आम आदमी पार्टी दिल्ली में इंपैक्ट डाल देती है, लेकिन गुड़गांव फरीदाबाद में शायद बहुत इंपैक्ट नहीं डाल पाएगी। राज बब्बर अपने व्यक्तित्व के बूते और कांग्रेस पार्टी के संगठन के बूते सीट निकाल दे वो अलग बात है, या फरीदाबाद में स्थानीय सांसद के प्रति नाराजगी और सचिन पायलट जैसे बड़े गुजर नेता के हाथ में इस पूरे एनसीआर में एक अघोषित कमान जैसी स्थिति गुजर बहुल इलाके में जो है वो भले ही समीकरण बदल दे, लेकिन arvind kejriwal गुड़गांव फरीदाबाद में बहुत इंपैक्ट नहीं डाल पाएंगे। लेकिन दिल्ली की सात सीटें, उन सात सीटों पर जो भारतीय जनता पार्टी का सात ज़ीरो का स्ट्राइक रेट है, यूँ कहें कि दिल्ली हरियाणा मिलाकर सत्रह सीटों पर 2019 में सत्रह ज़ीरो का जो स्ट्राइक रेट बीजेपी ने मेंटेन किया, अब उसमें डेंट लगता हुआ नज़र आ रहा है। पहले बात हम करेंगे डेमोग्राफिक डेमोग्राफिक कंपोजिशन की, फिर आएँगे वोटों के गणित पर। दिल्ली और एनसीआर में एक जमीनी अंतर है। दिल्ली एक अस्थायित्व से भरा हुआ शहर है। दिल्ली में जो आमतौर पर वोटर है वो कौन है? सरकारी कर्मचारी हैं, चाहे तिमारपुर हो या सेंट्रल दिल्ली का इलाका हो या साउथ दिल्ली का आरकेपुरम हो या कुछ दूसरे इलाके हो, सरकारी कर्मचारी हैं, रिटायर्ड सरकारी कर्मचारी हैं। दिल्ली का एक इलीट क्लास है जो पूरे साउथ दिल्ली में नजर आता है। दिल्ली एक छोटे व्यवसायियों का शहर है जो सदर बाजार से लेकर के करोल बाग तक और लाजपत नगर से लेकर के देश दिल्ली के दूसरे हिस्सों में उत्तम नगर और इन सब इलाकों में नजर आता है। सिख भाइयों की एक बड़ी आबादी है। मोटे तौर पर कहें तो सभी अल्पसंख्यकों की एक बहुत बड़ी आबादी है जो दिल्ली के अलग अलग हिस्सों में, चाहे वो तिलक नगर का इलाका हो, चाहे तुगलकाबाद बदरपुर जामिया का इलाका हो, चाहे वो नॉर्थ दिल्ली का इलाका हो, चाहे पूर्वी दिल्ली का इलाका हो, उनकी ठीक ठाक आबादी है, चांदनी चौक हो। और इन सब के बीच दिल्ली में झुग्गियाँ भी है, एक बड़ी दलित आबादी भी दिल्ली में है। तो मोटे तौर पर यही दिल्ली है। लेकिन इसके उलट दिल्ली के आसपास जो चार लोकसभा सीटें हैं, दो पर चुनाव हो चुके हैं, गाजियाबाद और गौतम बुद्ध नगर जो यूपी में है, और हरियाणा में दो सिटी है, दो लोकसभा सीटें हैं, एक गुड़गांव और दूसरा फरीदाबाद। तो इन चारों लोकसभा सीटों और दिल्ली के अंतर को देखें तो जैसा मैंने दिल्ली का डेमोग्राफिक कंपोजिशन आपको बताया, उसमें याद रखिए मल्टीनेशनल में काम करने वाले लोगों की तादाद नहीं है, नाम मात्र के लोग। लेकिन इसके उलट चले जाएँ, गुड़गांव, फरीदाबाद, नोएडा यानी गौतम बुद्ध नगर और गाजियाबाद, इन चारों में देश के दूसरे हिस्सों से आए, खासकर पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार से आए तकरीबन 50 लाख के करीब लोग हैं। और इनकी तादाद में जो इतनी बड़ी दिखती है उसमें ज्यादातर मल्टीनेशनल और प्राइवेट कंपनियों में काम करने वाले लोग हैं, सॉफ्टवेयर प्रोफेशनल्स हैं या दूसरी प्राइवेट कंपनियों और एमएनसीज में काम करने वाले लोग। और इन्हें इस बात से फर्क नहीं है कि सरकार ने कितनी वैकेंसी निकाली और नहीं निकाली। इन्हें इस बात से भी फर्क नहीं पड़ता कि इस देश के किसान क्या कर रहे हैं, कैसे हैं, जी रहे हैं या मर रहे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। और इन्हें इस बात से भी फर्क नहीं पड़ता कि इस देश में अग्निवीर में क्या हो रहा है या ओल्ड पेंशन स्कीम मिलेगी या नहीं मिलेगी। ये एक अलग ही दुनिया है और इस अलग दुनिया में लेट नाइट पार्टीज और तमाम चीजें आपको दिखाई देंगी। तो एक अलग कल्चर है, इस कल्चर को भी कॉस्मोपॉलिटन कल्चर के तहत उसका भी स्वागत किया जाना चाहिए। लेकिन इस कल्चर को भारतीय जनता पार्टी सूट करती है, इसलिए सूट करती है क्योंकि ये जो कंपोजिशन आप देख रहे हैं, ये पूर्वांचल, बिहार या मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, झारखंड के भी कुछ लोग हैं, ये उन लोगों से आए हुए लोगों का एनसीआर का जो चार शहरों शहरों का जो कंपोजिशन है, जनसंख्या का कंपोजिशन है, वो साफ दिखाता है कि इसमें ज्यादातर अगड़ी जातियों और वैश्य समुदाय से जो बीजेपी का वोट बैंक रहा है इन राज्यों में, उससे आए हुए लोगों का कंपोजिशन है। लेकिन इसके बरक्स दिल्ली, दिल्ली में एलिट है, दिल्ली में गरीब है, दिल्ली में अल्पसंख्यक है, दिल्ली में सरकारी कर्मचारी है, दिल्ली में छोटा व्यवसायी है। ये एकदम उलट तस्वीर दिल्ली में देता है। दिल्ली में इंटेलेक्चुअल्स की एक बड़ी तादाद है, जितनी बड़ी तादाद या उसका एक चौथाई भी कहें तो इंटेलेक्चुअल्स की, बौद्धिक जगत की एक बड़ी तादाद आपको एनसीआर के इन चारों लोकसभा सीटों पर नहीं मिलेगी जो दिल्ली में मिलेगी। अब सवाल उठता है कि आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के गठबंधन और Kejriwal के रोड शो, उनका हनुमान मंदिर जाना और सीधे सीधे narendra modi को चुनौती देना, वो किस तरफ ले जा रहा है। चार चुनाव का आंकड़ा आपके सामने है। 2014 का लोकसभा चुनाव, 15 का विधानसभा चुनाव और 2019 का लोकसभा चुनाव और 2020 का लोकसभा चुनाव, दो, 2020 का विधानसभा चुनाव। और इन चारों चुनाव में एक चीज साफ दिखती है, 15 और 20 के विधानसभा चुनाव की बात करें तो आम आदमी पार्टी को दोनों बार लगभग चौवन परसेंट वोट मिले, 54% वोट दोनों बार मिले। यानी आम आदमी पार्टी अपने जनाधार को बरकरार रख पाई। एक बार सड़सठ सीट जीती तो एक बार बासठ सीट जीती। लेकिन कांग्रेस पार्टी जो लगभग 11% वोट 2004 में लाई थी, 2015 में लाई थी विधानसभा चुनाव में, वो घटकर 4% पर आ गया 2020 में। 15% से 11% से सीधे 4%, यानी 7% की गिरावट 5 सालों में विधानसभा चुनाव में आई। और भारतीय जनता पार्टी उसके 7% वोट बढ़ गए। 32% वोट भारतीय जनता पार्टी के पास विधानसभा में 2015 में थे, जो बढ़कर 39% हो गए। आम आदमी पार्टी के वोट चौवन पे बरकरार है। कांग्रेस के 11 से घट के 4 हुए, 11% से 4%, यानी 7% की गिरावट, और बीजेपी 7% बढ़ गई, 32 से 39 हो गई। तो इसका सीधा मतलब है कि कांग्रेस के वोटर्स की एक बड़ी तादाद, जिसे लगा कि कांग्रेस पार्टी मुकाबले में नहीं है और आम आदमी पार्टी को बीजेपी हरा सकती है, उसने बीजेपी की तरफ मूव किया। 7% उसके घटे और 7% इसके बढ़ गए, लेकिन तब भी हरा नहीं पाए। अब लोकसभा चुनाव को देखते हैं। लोकसभा चुनाव के दरमियान भारतीय जनता पार्टी को 46 परसेंट वोट मिले थे 2014 में दिल्ली के सातों लोकसभा सीटों पर, सातों सीटें जीती थी। वहीं आम आदमी पार्टी और कांग्रेस को मिलाकर 48 परसेंट वोट मिले थे, 33 परसेंट आम आदमी पार्टी को और 15 परसेंट कांग्रेस को। 33 परसेंट वोट थे जो अगर दोनों साथ लड़ते तो ये 48 परसेंट यानी बीजेपी से 2 परसेंट ज्यादा थे। तब अच्छे दिनों की आस थी, तब नरेंद्र मोदी पर लोगों का भरोसा था। लेकिन 14 से 19 में जब आते हैं तब 19 में दिखाई देता है कि भारतीय जनता पार्टी के वोट 11 परसेंट बढ़ गए, 11 परसेंट बढ़ गए। त्रिकोणात्मक मुकाबला जैसे 2014 में हुआ वैसे ही 2019 में हुआ, लेकिन बालाकोट सर्जिकल स्ट्राइक का जो असर था, पुलवामा कांड का जो असर था, जो भावनात्मक उबाल था, उसने भारतीय जनता पार्टी के वोटों को 46 से बढ़ाकर 56, तकरीबन 10 फीसदी का है, 10 फीसदी वोट बढ़ गए, 10 से 11 के बीच में 10 फीसदी रफ डेटा मानते हैं कि 10 फीसदी वोट बीजेपी के 14 की तुलना में 19 में बढ़ गए। लेकिन आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के जो वोट थे अड़तीस परसेंट, अड़तालीस परसेंट वोट, वो गिर के 10 फीसदी गिर के 38 पर आ गए। आम आदमी पार्टी को जो 33 परसेंट वोट मिला था 2014 के लोकसभा चुनाव में दिल्ली में, वो घट करके आ गया 15 परसेंट पर। और कांग्रेस को जो 15 परसेंट वोट मिला था वो बढ़कर हो गया 23 परसेंट, आठ परसेंट की वृद्धि। और इन दोनों को जोड़े तो 38 परसेंट होता है, 38 परसेंट, जो इन दोनों को क्लब करने पर 2014 में 48 परसेंट हो रहा था। मोटे तौर पर कहें कि दोनों की साझा ताकत में 10 परसेंट वोटों की गिरावट आई और भारतीय जनता पार्टी की ताकत में 10 परसेंट वोटों का इजाफा 14 की तुलना में 19 में हुआ। सीधा गणित है। तो ऐसा हुआ क्यों? स्वाभाविक है कि दिल्ली, दिल्ली के वोटर पढ़े लिखे हैं, समझदार हैं, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी वाले नहीं हैं, और उन्हें साफ दिखाई दे रहा था कि बालाकोट सर्जिकल स्ट्राइक के बाद नरेंद्र मोदी का हाथ मजबूत करने की जरूरत है। उन्हें साफ दिखाई दे रहा था कि विधानसभा में आम आदमी पार्टी तो ठीक है, लोकसभा का चुनाव राष्ट्रीय चुनाव है और यहां कांग्रेस ही मुख्य मुकाबले में है। कांग्रेस के वोट बढ़ा दिए, आम आदमी पार्टी के वोट आधे से भी कम कर दिए और भारतीय जनता पार्टी को इन दोनों के सम्मिलित वोटों में जितनी गिरावट आई उतने बीजेपी के बढ़ा दिए। 10 परसेंट गिरावट आई, 10 उधर बढ़ा दिए। तो कहने का मतलब यह कि दिल्ली का वोटर जानता है कि वोट किसे देना है और कौन किस चुनाव के लिए उपयुक्त है। विधानसभा में उसी लोकसभा के बाद विधानसभा चुनाव होते हैं, 15 परसेंट वाली आम आदमी पार्टी फिर 54 परसेंट पर चली जाती है केवल 7-8 महीने के बाद।
तो ये दिल्ली है, दिल्ली के वोटर्स का जो फ्लक्चुएशन है वो फ्लक्चुएशन चुनाव और परिस्थितियों के हिसाब से तय होता है। arvind kejriwal के पक्ष में सहानुभूति है स्कूल की, मोहल्ला क्लिनिक की, और दिल्ली में गरीब बच्चों की शिक्षा पर, लोअर मिडिल क्लास की शिक्षा पर, इस महंगाई और बेरोजगारी के दौर में जो उन्हें क्वालिटी एजुकेशन मुहैया कराने की कोशिश हो रही है, वो एजुकेशन मुहैया कराने वाला मंत्री सलाखों के पीछे है। तो एक सहानुभूति बड़ी है, और उस बड़ी सहानुभूति के साथ साथ जो राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा और न्याय यात्रा हुई और साथ साथ जो गारंटी की बात हो रही है, 30 लाख वैकेंसी वो लोगों को दिख रहा है, 200 यूनिट फ्री बिजली arvind kejriwal की वो लोगों को दिख रही है, और सीबीआई ईडी का दुरुपयोग ये भी लोगों को दिख रहा है। तो इस परिस्थिति में छप्पन सत्तावन परसेंट वोट से गिरकर भारतीय जनता पार्टी कितना नीचे जाएगी, ये जनता के पल्स को देखकर आप समझ सकते हैं। और पल्स कौन निर्धारित करेगा? अल्पसंख्यक वोटर, चाहे वो मुस्लिम हो या सिख या दूसरे धर्मावलंबी हो, भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ न के बराबर जाने, उसके पक्ष में न के बराबर जाने वाले, सब के सब इंडिया अलायंस की तरफ मूव करते दिखाई दे रहे हैं। अब तो एमसीडी भी बीजेपी के हाथ नहीं है, वहां भी आम आदमी पार्टी जीत गई। और आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के गठबंधन को भूल जाइए कि कहां से कन्हैया कुमार है, कहां से उदित राज है और कहां से सोमनाथ भारती या महाबल मिश्रा है या कहां से कुलदीप कुमार है। ये सब कैंडिडेट दिल्ली की सातों लोकसभा सीट पर बेहद सामान्य सा असर रखते हैं। यहां मुद्दे असर रखते हैं, यहां बिजली पानी असर करती है, यहां दिल्ली में कौन गारंटी देगा 30 लाख नौकरियों की और कौन राम मंदिर के नाम पर वोट मांगेगा और घर घर में चावल का अक्षत बांटेगा 22 जनवरी के पहले। इसके बीच में जनता तय करती है कि होने क्या जा रहा है। तो दिल्ली में क्या होने जा रहा है वो ओल्ड पेंशन स्कीम मांगने वाला सरकारी कर्मचारी तय करेगा। झुग्गियों में रहने वाले गरीब और दलित, खासकर जिसमें दलित वर्ग के लोग ही, दलित भाई ही ज्यादा है, उन परिवारों के बच्चों को जो क्वालिटी एजुकेशन मिल रहा है वो तो तय करेगा। मोहल्ला क्लिनिक तय करेगी और दिल्ली में वो भी तय करेगा कि आखिर राहुल गांधी की जो गारंटी है उससे कितना फायदा होने को है, ये भी दिल्ली के मिजाज को तय करेगा। छोटा व्यवसायी जो जीएसटी की मार से परेशान है वो भी दिल्ली के मिजाज को तय करेगा, क्योंकि उसके पास भी ये पता है कि विधानसभा चुनाव में Kejriwal साहब जीएसटी से निजात नहीं दिलाएंगे या उसको उनके लायक नहीं बनाएंगे, छोटे व्यवसायियों के अनुकूल नहीं बनाएंगे। वो तभी होगा जब Kejriwal साहब की पार्टी दिल्ली में इंडिया अलायंस के तहत सरकार में अपनी बड़ी भूमिका निभा पाने की स्थिति में होगी, अपनी शर्तें मनवा पाने की स्थिति में होगी। लेकिन आज उनके सामने सोने पर सुहागा जैसी स्थिति है, क्योंकि जीएसटी को गब्बर सिंह टैक्स कहने वाले राहुल गांधी ही इस गठबंधन के सबसे बड़े, यानी नरेंद्र मोदी के विरोध में बने इंडिया गठबंधन के सबसे बड़े पोस्टर बॉय हैं। हरियाणा की स्थितियां भी यही है। मैंने बताया क्या किसान, क्या नौजवान और क्या महिलाएं, क्या सर्वखाप पंचायत, सब के सब भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ है। तो arvind kejriwal की रिहाई, उनका रोड शो, उनका कनेक्ट और कांग्रेस पार्टी के साथ गठबंधन जमीन पर कितना काम करता है, नेताओं का गठबंधन कार्यकर्ताओं के गठबंधन में कितना बदलता है, इसकी arvind kejriwal के द्वारा अब की जाने वाली मॉनिटरिंग। याद रखिए 25 मई को दिल्ली में इलेक्शन है और 25 मई में अभी भी 14 दिन, 13 दिन बाकी है, दो, लगभग दो हफ्ते बाकी है और इन 13 दिनों में दिल्ली समेत काफी हद तक हरियाणा की परिस्थितियां भारतीय जनता पार्टी के जो पहले ही खिलाफ दिख रही है वो पूरी तरह खिलाफ हो जाए, कोई नहीं जानता। arvind kejriwal को माहौल बनाने वाले नेता के तौर पर देखा जाता है, लेकिन अब माहौल बनाने लायक प्लेट सजा करके, माहौल बना करके यूं कहें, खुद भारतीय जनता पार्टी ने, बीजेपी की सरकार और उसके मातहत काम करने वाली ईडी ने उनकी गिरफ्तारी के साथ पहले ही तय कर दी है। रही सही कसर जमानत ने तय कर दी है और बीच का पूरा गेम प्लान तो देश के पहले दलित प्रधानमंत्री की संभावना को आगे रखकर कांग्रेस पार्टी और इंडिया अलायंस, और वो डिमांड याद रखिए arvind kejriwal और ममता बनर्जी की ही थी कि खड़गे को प्राइम मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट होना चाहिए। तो ये प्लेट पहले से सजी हुई है और इस सजे हुए प्लेट के बीच जब kejriwal लोगों के बीच है तो भूल जाइए कि वो कनॉट प्लेस के हनुमान मंदिर में है या कृष्णा नगर में है या भलसवा में है या दक्षिण दिल्ली की पॉश कॉलोनियों में है या सरकारी कर्मचारियों के इलाके आर के पुरम मोतीबाग में है या फिर पूर्वी दिल्ली के इलाके में या पश्चिमी दिल्ली के, बाहरी दिल्ली के नजफगढ़ नांगलोई के इलाके में। हालात arvind kejriwal ने भारतीय जनता पार्टी के हाथ से करीब करीब बाहर निकाल दिए हैं। अब देखना बाकी है कि चुनावी नतीजों में जब ये 4 जून को सामने आता है तो ये बढ़त क्या क्लीन स्वीप की तरफ जाती है, जैसे बीजेपी ने क्लीन स्वीप किया, या ये बढ़त कसमकस की बढ़त के बीच 4-3 या 5-2 जैसी होती है। लोगों की दिलचस्पी इसी में है। आज के लिए इतना ही, नमस्कार।